हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के लिए न्यू टॉपिक लेके आया हूँ ओएचटी ओवरहेड टैंक का। अपना bottom dome ये है, bottom dome बोलते हैं इसका। bottom dome का वॉल्यूम कैसे निकालते हैं, bottom dome का quantity kaise nikalte हैं, इस वीडियो में पूरा पूरा डिटेल से डिस्कस करने वाला हूँ। एक एक स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाऊंगा कि इसका quantity निकालने का सही और इजी प्रोसेस क्या है। तो वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखिए, एक स्टेप भी मिस मत कीजिए, तभी आपको क्लियर समझ में आएगा। आप मेरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए वीडियो में हम आगे स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप लोगों के सामने ये दिख पा रहा होगा, ओएचटी एक ओवरहेड टैंक है, ठीक है। इसका जो डाया दिया हुआ है बीम का, बीम का यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस कितना दिया हुआ है, छः मीटर दिया हुआ है, ठीक है। इसका डोम का हमारा थिकनेस कितना दिया हुआ है, एक सौ पचहत्तर एम एम इसका डोम का थिकनेस है। जहाँ से हमारा डोम, ये बीम है, बीम के पास से जहाँ से डोम चालू हो रहा है, इसका ये, ये जो अपना कंक्रीट है, थिकनेस है, वहाँ इसका सेंटर का डिस्टेंस दिया हुआ है कितना, एक मीटर। टॉप का नहीं दिया हुआ, ध्यान रखिएगा, ये सेंटर का डिस्टेंस एक मीटर दिया हुआ। और हमारा यहाँ बीम का जो कॉलम है वहाँ से और इसका सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस कितना दिया हुआ, छः मीटर दिया हुआ है, ठीक है। तो ये आपको आपको क्लियर हो गया कि यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस कितना दिया हुआ, छः मीटर, और यहाँ से यहाँ जो अपना थिकनेस है वहाँ का सेंटर का डिस्टेंस कितना, एक मीटर, और इसका थिकनेस कितना भराई है अपना, एक सौ पचहत्तर एम एम, ठीक है। ये हमारा डोम का थिकनेस कितना है, एक सौ पचहत्तर एम एम, और यहाँ से यहाँ के जो हाइट दिया हुआ एक मीटर, और यहाँ से यहाँ का जो डिस्टेंस दिया हुआ छः मीटर दिया हुआ। चलिए मैं आपको पूरा डायग्राम बना के एक एक स्टेप बाय स्टेप में आपको आगे पूरा डिटेल से समझाता हूँ। जैसे कि आप लोगों के सामने दिख पा रहा होगा, ये पूरा एक मैं इसका डायग्राम बनाया हूँ। जैसे कि ये हमारा दिख पा रहा होगा, ये हमारा bottom dome है, ठीक है। ये हमारा बीम है, जो कॉलम के साथ में जो बीम आता है, ये हमारा कॉलम है, इसके साथ में ये बीम है। बीम से हमारा bottom dome, ऐसे bottom dome बनता है, ठीक है। तो यहाँ से हमारा यहाँ का जो सेंटर है उसका हाइट दिया हुआ कितना, एक मीटर, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और इसका जो थिकनेस है हमारा वो एक सौ पचहत्तर एम एम इसका थिकनेस है, इसका जो भराई आएगा एक सौ पचहत्तर एम एम आएगा, ठीक है। यहाँ से ध्यान दीजिए, यहाँ से और यहाँ का जो डिस्टेंस कितना दिया हुआ, छः मीटर डिस्टेंस दिया हुआ। डाया हमारा बीम टू बीम का डिस्टेंस छः मीटर, ठीक है। ये हमारा जो बीम है इसका थिकनेस कितना है, चार सौ पचास एम एम है, और इसका कितना थिकनेस है, चार सौ पचास एम एम है, ठीक है। इसका हाफ करेंगे दो सौ पच्चीस एम एम इधर, दो सौ पच्चीस एम एम इधर, ठीक। तो हमको दो सौ पच्चीस एम एम हम इधर से माइनस करेंगे, दो सौ पच्चीस एम एम इधर से माइनस करेंगे, तो ये हमारा कितना आएगा, पाँच मीटर पाँच सौ पचास आ जाएगा, ठीक। तो ये हमारा अंदर अंदर डाया मिल गया। जब इनको हाफ करेंगे तो हमारा ये अपना आर कितना मिल जाएगा, दो मीटर सात सौ पचहत्तर, ठीक है। दो मीटर सात सौ पचहत्तर एम एम हमारा कितना आ जाएगा, ये यहाँ से यहाँ तक का आर मिल जाएगा, यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक का हमको मिल गया, इसका हाफ करेंगे तो हमारा इसका ये डिस्टेंस मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप अच्छे से पूरा वीडियो को पुश करके भी समझ सकते हैं, पूरा डिटेल लिखा हुआ है, बीम का कितना है, इसका हाफ कितना है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, यहाँ से यहाँ का पूरा छः मीटर लिखा है। ये पूरा आपको डिटेल वीडियो को आप पुश करके अच्छे से देख सकते हैं, क्लियर आपको समझ में आ जाएगा। चलिए मैं आपको पूरा एक एक फार्मूला वाइज मैं आपको आगे समझाता हूँ।
जैसे कि ये आप लोगों के सामने ये दिख पा रहा होगा, ये इसका जो फार्मूला होता है वॉल्यूम निकालने का two pi R T into H होता है, ठीक है। आप ध्यान रखिएगा इसका फार्मूला निकालने का क्या होता है, two pi R T into H, ठीक है। तो हमको सबसे पहले हमको टू, टू तो हम टू तो हम टू पाई आर, ठीक है, पाई का वैल्यू मालूम है हमको, आर का वैल्यू नहीं मालूम है, ठीक है। आर हमारा ये कैपिटल जो आर है इसका हमको वैल्यू सबसे पहले निकालना। थिकनेस हमको मालूम है, थिकनेस कितना एक सौ पचहत्तर एम एम इसका भराई है, और हाइट हमको मालूम है यहाँ पर दिया हुआ है एक मीटर। इस फॉर्मूले में हमको सबसे पहले निकालना क्या, आर हमको अगर मालूम चल जाएगा तो इजीली हम कैलकुलेट करेंगे तो इसका वॉल्यूम मालूम चल जाएगा। आर कैसे निकालते हो मैं पूरा आपको डिटेल से बता रहा हूँ। जैसे आपको यहाँ पर ध्यान से देख सकते हैं इसका, ठीक है, थिकनेस कितना एक सौ पचहत्तर एम एम, हाइट कितना, ठीक है, पता है एक मीटर, ठीक है, और हमारा पाई का वैल्यू मालूम है और टू इंटू जब मल्टीप्लाई करेंगे तो पूरा हमारा कैलकुलेशन निकल के आ जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ आर कैसे निकालेंगे, ठीक है। आर निकालने के लिए हमारा ये, ठीक है, आर जो निकालेंगे हाइपोटेनस, मतलब आर मैं यहाँ पर लिखा हूँ इसका हाइपोटेनस होता है। हाइपोटेनस का फार्मूला क्या था, root under A square plus B square होता है, यानी कि एच बराबर क्या होता है, एल बाई बी होता है, ठीक है, वो ध्यान रखिए, एल के स्क्वायर प्लस बी के स्क्वायर में, लेकिन मैंने यहाँ पर आर से इसको जो फार्मूला में हमारा आर है इसलिए हमने आर से यहाँ पे लिख कर वही मतलब हाइपोटेनस वाला ही फार्मूला आपको यूज करना है, ठीक है, ए स्क्वायर, ठीक है, प्लस बी स्क्वायर रूट के अंदर, ठीक है। तो हमारा ए क्या हो गया यहाँ पे, ये ध्यान रखिएगा, ये हो गया हमारा यहाँ से यहाँ का जो ये हाइट है इसका हमने स्क्वायर कर दिया, ठीक है, और ये हमारा बी क्या हो गया, बी हो गया हमारा यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, हमारा जहाँ से bottom dome चालू हो रहा था बीम से वहाँ तक का, यहाँ से और यहाँ सेंटर तक, ये ध्यान रखिए यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, ठीक है, उसको हमने हमारा ये बी है, ठीक है, हमने इसको बी मान लिया और हमको ए, ए मान लिया, ठीक है। तो वही आप मान के चलिए कि आर बराबर हमको जब निकालना होगा ए के मतलब वन का स्क्वायर कर दिया यहाँ, यानी कि हाइट है उसका स्क्वायर कर दिया, और ये हमारा जो two point seven seven five लिखा है, दो मीटर सात सौ पचहत्तर एम एम जो लिखा है, यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस है, वो ध्यान रखिए, जहाँ से बीम अपना डोम चालू हो रहा है वहाँ से यहाँ सेंटर तक, यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, ये है अपना, ठीक है, दो मीटर सात सौ पचहत्तर, हमने इसका स्क्वायर कर दिया, ठीक है। जब हम इसका रूट निकालेंगे, जब का कैलकुलेशन करेंगे तो हमारा इसका जो वैल्यू आएगा दो मीटर सात सौ, दो मीटर पाँच सौ साठ एम एम के करीब करीब हमारा इसका निकल के आएगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या मालूम चल गया, आर मालूम चल गया। जब हमको आर मालूम चल गया तो हम इजीली फार्मूला में पुट करेंगे तो हमारा quantity निकल के आए। टी हम हमारे यहाँ पर आर, आर बराबर मालूम चल गया, आर इक्वल टू क्या होता है, टी इक्वल टू हमारा पता ही है एक सौ पचहत्तर एम एम थिकनेस है, और हाइट हमको पता ही है कि कितना है, हाइट इतना है, ठीक है, ये एक मीटर है, ठीक। तो हमको सबसे पहले आर निकालना था, आर तो हमने निकाल लिया। आर निकालने के लिए एस ए, ए के स्क्वायर कर दिया, फिर हमारा जहाँ bottom dome चालू हो रहा है वहाँ से यहाँ का डिस्टेंस कितना है तो उसका हमने स्क्वायर किया, तो हमारा सीधा आर निकल के, जब हमको आर मालूम चल गया, यानी आर मालूम चल गया, टी मालूम चल गया, एच मालूम चल गया, हमारा टू का वैल्यू पता, टू पता ही है और पाई का वैल्यू पता है, आर आर हमने निकाल लिया, टी का वैल्यू पता है और एच हमको पता ही है, तो सीधा फार्मूला पुट पुट कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। टू पाई का वैल्यू हमने डाल दिया, ठीक है, आर आर का हमारा कैलकुलेशन निकल के आ गया और थिकनेस पता है और हाइट पता है। जब इसको मल्टीप्लाई करके जब निकलेंगे तो हमारा two point eight one M cube हमारा इसका वॉल्यूम निकल के आता है, ठीक है। तो आशा करता हूँ आप लोग इस वीडियो में जरूर कुछ ना कुछ सीखे होंगे। अगर आप लोग कुछ ना कुछ सीखा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you watching my video.